नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel homeopathy cure all में स्वागत है। आज हम बात करेंगे gout के बारे में। gout gout गठिया का एक जटिल रूप होता है जो किसी को भी प्रभावित कर सकता है। पुरुषों को इस तरह के गठिया होने की अधिक संभावना होती है, लेकिन रजोनिवृत्ति के बाद महिलाओं को भी gout हो सकता है। gout अटैक अचानक हो सकता है, कई बार आधी रात में। इसकी वजह से आपकी नींद खुल सकती है और आपको ऐसा महसूस हो सकता है कि आपके पैर में आग लगी है। इसके अलावा इसके प्रभाव से आपके जोड़ों का गर्म होना, सूजन आना शामिल है। यहाँ तक कि आपके लिए बेड शीट का भार भी असहनीय हो जाता है। रक्त में uric एसिड बढ़ने के कारण होने वाली विभिन्न स्थितियों के लिए gout एक सामान्य शब्द है। इसे वातरक्त नाम से भी जाना जाता है। यह आमतौर पर आपके पैरों को प्रभावित करता है। हालांकि gout का उपचार किया जा सकता है और दोबारा gout होने के खतरे को भी कम किया जा सकता है। gout के लक्षण, gout symptoms. Gout आपकी हड्डी के किसी भी जोड़ को प्रभावित कर सकता है, लेकिन यह आमतौर पर पैरों की उंगलियों, टखनों, घुटनों और हाथ की उंगलियों को प्रभावित करता है। gout के लक्षण और संकेतों में शामिल है किसी एक या अधिक जोड़ों में गंभीर दर्द होना, जोड़ों में जलन होना और नरम हो जाना, प्रभावित जोड़ों में और उनके आसपास सूजन होना। इसके लक्षण कुछ घंटों में तेजी से विकसित होते हैं और आमतौर पर तीन से दस दिनों तक रहते हैं। यह सीधे तौर पर पैर की बड़ी अंगुली को प्रभावित करता है और आमतौर पर रात में शुरू होता है। इसके बाद इसमें तेज दर्द होता है और धीरे-धीरे यह सामान्य स्थिति में आता है। gout से परेशान अधिकतर लोगों को एक साल के अंदर अंदर ही इसके और अटैक आते हैं। पहले लक्षण महसूस होने के बारह से चौबीस घंटों में यह सबसे गंभीर होते हैं। प्रभावित जोड़ में किसी भी हल्की चीज का स्पर्श भी बेहद दर्द भरा व असहनीय होता है, जैसे चादर का भार या जुराब पहनना। इलाज न होने पर इसके लक्षण समय के साथ बढ़ जाते हैं। यदि uric एसिड के क्रिस्टल मूत्र पथ में जमा होते हैं तो वे गुर्दे की पथरी, किडनी स्टोन बना सकते हैं। प्रभावित जोड़ की त्वचा लाल, चमकदार होना व इसकी खाल का उतरना। gout के सामान्य लक्षण पैर की अंगुली में दिखाई देते हैं, लेकिन अन्य जोड़ भी इस समस्या से प्रभावित हो सकते हैं, जिनमें शामिल है पैरों के जोड़, टखने, घुटने, कोहनियां, कलाई, अंगुलियां।
बेहद कम मामलों में गाउट शरीर के केंद्र जैसे रीढ़ की हड्डी, कंधों या कूल्हों को प्रभावित करता है। यह समस्या अमूमन शरीर के कई जोड़ों को एक साथ प्रभावित नहीं करती है, लेकिन कुछ मामलों में ऐसा भी देखा गया है। यूरेट क्रिस्टल जोड़ों के बाहर भी इकट्ठा हो सकते हैं और यहाँ तक कि इनको त्वचा के नीचे सफेद आकार में देखा भी जा सकता है। आमतौर पर इनमें दर्द नहीं होता, लेकिन जब यह फूटते हैं तो इनमें से सफेद तरल पदार्थ सा निकलता है। गाउट के कारण और जोखिम कारक gout causes and risk factors. खून में यूरिक एसिड की अधिक मात्रा व ऊतकों टिश्यू में यूरिक एसिड क्रिस्टल का बनना गाउट होने का मुख्य कारण होता है। यूरिक एसिड सामान्य रूप से हमारे शरीर में पाया जाता है। यह शरीर में मौजूद प्रोटीन के टूटने से बनते हैं। शरीर के रक्त में यूरिक एसिड का स्तर बढ़ने के कारणों में शामिल है मोटापा, ड्यूरेटिक दवाओं, मूत्रवर्धक जैसी कुछ दवाओं का इस्तेमाल, लंबे समय से गुर्दे की कार्यक्षमता में कमी आना, आईवी कॉन्ट्रास्ट डाई का उपयोग करना, सीटी स्कैन और एमआरआई स्कैन के लिए उपयोग की जाने वाली डाई। आनुवंशिक कारण, यदि आपके माता-पिता को गाउट है तो आप में इस समस्या के होने की आशंका अधिक होती है। गाउट का खतरा कब बढ़ जाता है? सर्जरी, कोई गंभीर चोट, निर्जलीकरण, भूखे रहना। आयु और लिंग पुरुषों में गाउट होने के मामले अधिक पाए जाते हैं, क्योंकि महिलाओं में मुख्यतः यूरिक एसिड का स्तर कम रहता है। हालांकि रजोनिवृत्ति के बाद महिलाओं का यूरिक एसिड स्तर पुरुषों की ही तरह हो जाता है। आमतौर पर 30 से 50 वर्ष की उम्र के बीच पुरुषों में गाउट होने की संभावना अधिक होती है, जबकि महिलाएं रजोनिवृत्ति के बाद इस तरह के लक्षण और संकेत विकसित करती हैं। शराब पीना, शराब का सेवन करना व विशेष रूप से बियर गाउट के जोखिम को बढ़ाती है। हाई बीपी की कुछ दवाएं खून में यूरिक एसिड के स्तर को बढ़ाती हैं। कम खुराक की एस्पिरिन का सेवन करने से भी गाउट हो सकता है। भोजन में लाल मांस, समुद्री आहार, शेलफिश और तेलयुक्त मछली व ज्यादा मीठे फलों की चीनी, फ्रुक्टोज से भी गाउट का जोखिम बढ़ जाता है। गाउट से बचाव, प्रिवेंशन ऑफ गाउट। जीवन शैली में थोड़े से बदलाव करने से ही आप गाउट के जोखिम कारकों से और इसके दोबारा अटैक के खतरों से बच सकते हैं। चलिए जानते हैं इसके बचाव के लिए क्या करें। उच्च स्तर के प्यूरीन, यूरिक एसिड को बनाने वाले रसायन युक्त खाद्य पदार्थों का सेवन करने से बचें। इसके लिए आपको लाल मांस, बासी खाना, तेल से बनी हुई मछली, समुद्री भोजन और खमीर उठने के बाद बनने वाले खाद्य पदार्थों से दूरी बनानी चाहिए। शक्कर युक्त पेय पदार्थ और स्नैक्स न खाएं, क्योंकि यह भी गाउट को बढ़ाने का काम करते हैं। आपके शरीर के लिए जरूरी वजन को बनाए रखें और संतुलित आहार का सेवन करें। नियमित व्यायाम करें और ऐसी गतिविधियों को करें जो आपके जोड़ों पर ज्यादा तनाव न डालें।
पर्याप्त मात्रा में पानी पिएं। शरीर में पानी का सही स्तर बनाए रखने से आपके जोड़ों में क्रिस्टल बनने का जोखिम कम हो जाता है। शराब का सेवन कम करें। बियर और अन्य शराब के सेवन से बचें। गाउट की होम्योपैथिक दवा homeopathic medicine for gout. Ledum pal तीस दो बूंद हफ्ते में तीन दिन सुबह खाली पेट। एसिड बेंजोकम तीस दो बूंद दिन में तीन बार। कॉल्किकम तीस दो बूंद दिन में तीन बार। ब्रोनिया एल्बा तीस दो बूंद दिन में तीन बार। डी यूरिक ड्रॉप पंद्रह बूंद आधा कप गुनगुना पानी से दिन में तीन बार। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें।